दुनिया के सबसे सक्सेस्फुल एंटर्पेनियोर और एमेजोन कंपनी के मालिक जेफ बेजोस हाल ही में अपने एक बड़े फैसुले की वज़से चर्चाओं में है। साल 2014 में एक इंटर्वियू में कहा था कि आज भी मैं रोज रात को बरतंधो कर सोता हूँ और मैं ये बात मानता हूँ कि ये दुनिया की सबसे सेक्सिज चीज है जो मैं कर सकता हूँ। रिसर्च करने वाली कंपनी ब्लू औरिजिन की भी शुरुवात की है। बेजोस को हमेशा से कंप्यूटर से खासा लगाओ रहा था। ये लगाओ उन्हें 1986 में प्रिंसल युनिवर्सिटीज खीच कर ले गया। जहां उन्होंने कंप्यूटर साइंस और एलेक्ट्रोनिक इंजिनेरिंग में पढ़ाई की। ग्राइजूशन के बाद बेजोस ने वाल स्ट्रीट में काम किया। सन 1990 में वो इन्वेस्टमेंट फॉर्म डीजी शौ के सीनियर वाइस प्रेसुडेंट बन गये। और वो सबसे कम उम्र के सीनियर वीसी चुने गये थे। चार साल बाद बेजोस ने इस नौकरी को भी छोड़ दिया। बेजोस को पता था कि उनकी उडान इतनी छोटी नहीं होने वाली है। इसलिए वो एक के बाद एक कई पादानों पर नई रिकॉर्ड्स हासल करते गए। Amazon.com आज एक उनलाइन शौपिंग की सबसे पसंदिदा वेबसाइट बन गई है। जहांपर आपको हर छोटी से छोटी चीज से लेकर बड़ी से बड़ी चीज मिल सकती है। आपको जानकर हरानी होगी कि जिस Amazon को आप आज जानते हैं, उसकी शुरुवात बेजोस ने एक उनलाइन बुक स्टोर के तौर पर की थी। शुरुवात में Amazon एक उनलाइन बुक स्टोर हुआ करती थी। साल 1994 में Amazon और बेजोस की जो सेक्सिसफुल स्टोरी शुरु हुई थी, वो आज भी जारी है। Amazon आज भी नए-नए सफलता के मुकाम हासिल कर रहा है। बेजोस और Amazon की कहानी दुनिया की सबसे सफल कहानियों में से एक है। Amazon की सफलताओं के बाद बेजोस ने साल 2013 में वॉसिंग्टन पोस्ट को खरेद लिया था। आपकी इस खबर को लेकर क्या राया है हमें कमेंट सेक्शन में लिखके जरूर बताईए। बाकी देश और दुनिया के तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे टीवी नाइन भारत वर्ष।